हेलो फ्रेंड्स मेर नाम है चारु चौधरी और हमारे चैनल चारु चौधरी में आप सभी का हर्दिक स्वागत है दोस्तों जैसा कि मैं आप से अपनी कई वीडियो में पूछ चुकी हूँ आपको किसे रिलेटेड वीडियो ज्यादा चाहिए कौन सा सब्जेक्ट जो है वह आप पढ़ना चाहते हैं कुछ जीके की शौर्ट ट्रिक्स पढ़ना चाहते हैं या फिर नेट एक्जाम के प्रिपरेशन कराती रहूं आर्पी ऐसी मोटिवेशनल वीडियो हिंदी ग्रामर किस पे मुझे ज्यादा फोकस करना है प्लीज मुझ का सेलेक्शन नहीं हो पाया तो उससे कहीं निराशा आ जाती है आपको जो आसपास के लोग बार बार कहते हैं कि आरे ये तो इसमें पास नहीं हो सकते तो मैं आपको एक छोटी सी कहानी सुनाना चाहूंगी कि एक सबे के बाद थे पेड़ था उस पेड़ पर चील रहती थ चील ने भी अंडे दिये और मुर्गी ने भी अंडे दिये चानक ऐसा हुआ कि चील का अंडा जा पड़ा मुर्गी के अंडों में और मुर्गी को ऐसा लगने लगा कि मेरा ही अंडा है अंडे फूटे मुर्गी बाहर आये और साथ में वो जो चील का बच्चा था वो भी उस बच्चे को लगने लगा कि मैं मुर्गा ही हूँ और मुर्गी को भी लगा ये मेरा ही बच्चा है वो ऐसे ही दाना चुकता महीं घुमता खोता और मुर्गे के बच्चों के साथ में रहता था अजानक से उस मुर्गी बच्चे को देखा कि आसमान पे एक चील उड़ रह यह क्या है तो मुर्गी ने बताया कि यह चील है और वो उसको देखता रहा और वो उसी तरीके का जीवन यापन करता रहा और वह मुर्गे की ही तरह उसने अपना जीवन जो है वो समापत भी कर लिया तो दोस्तों हम क्या है उसकी पहचान हमें होना बहुत जरूरी है हम जिस ग्रूप में रहते हैं वो हमें अधिकांशतर डिमोटिवेट कर देते हैं और कई पर आपने देखा होगा एक दो बार सलेक्शन नहीं हो पाया तो सभी जो लोग है वो आपको हमेशा कहते हैं कि अरे छोड़ो इस एक्जाम को क्या पढ़ना इसमें इसमें तो सलेक्शन ही नहीं होता एक जो बहुत ही फिक्स है कि अरे कंपिटिशन बहुत तगड़ा है इसमें तो सलेक्शन होना ही वुश्किल है अभी इतने विध्यारती बैठ रहे हैं पर दोस्तों हमेशा देखना जितने विध्यारती किसी एक्जाम के लिए बैठते हैं उसमें से कितने लोग विद्प्रिप्रेशन आये हैं ये भी बहुत इंपोर्टेंट है कई सारे लोग एक्जाम के फॉर्म भड़ते हैं और प्रिप्रेशन नहीं होती है इस कारण फिर वो क्या करते हैं बस एक्जाम देके आगर या फिर छोड़ देते हैं तो आप अपनी preparation के साथ पर खुद पे भरोसा रखिए आप क्या कर सकते हैं आप क्या हैं ऐसी कोई भी चीज नहीं है दुनिया में जो आप नहीं कर सकते हैं तो प्लीज जो लोग आपको दे देते हैं तो हमारी preparation ऐसी होनी चाहिए कि वो कहीं से भी दे हैं हमारा knowledge जो है वो पूरा होना चाहिए उस subject से related तो all the best मैं उमीद करती हूँ आप सभी जिस भी exam की preparation कर रहे हैं आप उसमें उत्तीन हो सफल हो thank you very much और अगर आपको ये video पसंद आई है अगर आपको ये story पसंद आई है अगर आपको लगा है कि जो मेरी videos है exam से related आपको पसंद आती हैं तो आप उनको like कर सकते हैं share कर सकते हैं subscribe कर सकते हैं thank you very much